नमस्कार दोस्तों, आज हम periods रिलेटेड अपनी एक्सरसाइज करने वाले जिनको टाइम पर periods नहीं आते या फिर लेट आते हैं या मिस हो जाते हैं तो उनके लिए आज हम एक्सरसाइज करने वाले हैं। सबसे फर्स्ट एक्सरसाइज है Squats jump. इसमें आपको नीचे की तरफ ऐसे झुकना है और फिर पीछे की तरफ ऐसे कूदना है। पीछे की तरफ आपको बेंड होना है या स्ट्रेच होना है। इस तरह आपको इसको पंद्रह बार करना है। तो आप इसको फिफ्टीन टाइम्स अपने मन में काउंट करते करते आप इसको करिए। इससे आपका जो है पेल्विक एरिया पर असर पड़ेगा, साथ में आपकी बॉडी जो है वो एक्टिव होगी कंप्लीट और आपकी बॉडी जो है उसमें वार्म अप फील होगा। अगली एक्सरसाइज से पहले थोड़ा सा रिलैक्स कर लीजिए। सीधा खड़ा होके कंधों जितना डिस्टेंस रख के पैरों के बीच में हाथों को ऐसे खोल कर लंबी गहरी अंदर और बाहर सांस लीजिए और रिलैक्स। आराम से शांत रखिए अपने मन को। मन में शांति सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम यहाँ पे जो है अपने पैरों को जो है इक्वल कंधों के जितना खोल कर, मैंने यहाँ पे ये वीडियो के बाद में मैंने यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड किया है क्योंकि ऑडियो जो है वो अच्छी नहीं आ रही थी वीडियो की, तो वो मैंने हटा दी। तो यहाँ पे अब हम मलासन करेंगे। मलासन सबसे अच्छी एक्सरसाइज है, सबसे अच्छा आसन है periods की प्रॉब्लम के लिए और ख़ासकर औरतों के लिए तो सबसे ज़्यादा। यहाँ पे आपको अपनी एल्बो से, अपनी कोहनियों से अपने घुटनों को स्ट्रेच देना है, कमर को सीधा रखना है। इस पोजीशन में आपको बैठ जाना है। अपनी कोहनियों से घुटनों को स्ट्रेच देकर जितना हो सके अपने पेल्विक एरिया को खोलने की कोशिश करनी है। सारी periods की प्रॉब्लम जो है ख़त्म हो जाएंगी। इस तरह आपको मलासन में एक मिनट के लिए बैठे रहना है। पुराने ज़माने की औरतें मलासन को बहुत ज़्यादा करती थी अपने रोज़गार के काम में, तो उनके लिए उन्हें ये करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी और उन्हें ऐसी कोई प्रॉब्लम्स होती नहीं थी। तो अब आपको भी मलासन हर रोज़ करना है ताकि आपको पीरियड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो ही ना, और साथ में ये आपकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ को भी बहुत अच्छा रखता है। एक मिनट मलासन करने के बाद अब फिर से रिलैक्स हो जाइए, हाथों को खोलकर लंबी गहरी सांस लीजिए, मन को शांत रखिए। मन को शांत रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, टेंशन या एंग्जाइटी या डिप्रेशन होने की वजह से भी आपके पीरियड मिस हो जाते हैं। अगली एक्सरसाइज है, यहाँ पे आपको अब हम बटरफ्लाई पोज करेंगे। बटरफ्लाई पोज में आपको अपने पैरों को इस तरह मिलाकर अपने हाथों को इस अपनी शेप देनी है, जिससे आपको ऐसे पकड़ना है अपने हाथों को। अब इसको यहाँ पे हाथों को, हाथों से पैरों को पकड़कर, सॉरी, अब अपनी पैरों को जितना पेल्विक एरिया के पास लेकर आ सकते हैं उतना लेकर आइए। कमर को सीधा रखिए, पैरों को जितना हो सके नीचे ले जाने की कोशिश कीजिए और इस तरह आप एक तितली की तरह उड़िए। ये इसे ही बटरफ्लाई पोज कहते हैं क्योंकि इसमें आप तितली की तरह उड़ते हैं। इसको आप पहले धीरे धीरे कीजिए, फिर अपने पैरों की स्पीड जो है वो बढ़ाइए। पैरों की स्पीड बढ़ाते हुए यहाँ पे आपको अपने पेल्विक एरिया पर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच फील होगा और यही इसका रीज़न है कि बटरफ्लाई पोज जो सबसे अच्छा पोज माना जाता है औरतों के लिए, क्योंकि ये सारी समस्याएं ख़त्म कर देता है। तो बटरफ्लाई पोज भी आपको कम से कम आधा या एक मिनट हर रोज़ करना चाहिए, सबसे खास है ये औरतों के लिए।
बटरफ्लाई पोज करते करते आराम से अपनी कमर को सीधा रखते हुए मज़े से तितली की तरह उड़िए और शांत रहिए। अगली जो एक्सरसाइज में आपको क्या करना है कि हाथों को या तो बाहर की तरफ रख लेना अपने घुटनों पर या अंदर की तरफ, और इनको नीचे की तरफ स्ट्रेच करना है। नीचे की तरफ स्ट्रेच करते हुए आपको अपने पैरों पर काफ़ी अच्छा स्ट्रेच फील होगा अपनी थाई के पास में, और ये सबसे अच्छा है आपके लिए। अगर आपको जो है स्ट्रेच अच्छे से फील करना है तो आप अपने हाथों को अंदर की तरफ ही रखिएगा, क्योंकि अंदर की तरफ बहुत ही अच्छा स्ट्रेच आता है। तो इसको भी आपको पाँच से दस बार करना है। तो one two three four five six seven eight nine और टेन आप कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है आपको अपने हाथों को फिर से, हाथों से फिर से पैरों को पकड़कर कमर को सीधा रखकर आगे की तरफ झुकना है सांस छोड़ते हुए, और जब हम पीछे आएंगे तो सांस अंदर लेंगे। तो सांस छोड़ते हुए अब हम आगे जाएंगे, सांस छोड़ दीजिए, सांस अंदर लीजिए, छोड़िए, अंदर लीजिए, सांस छोड़िए, सांस अंदर लीजिए, सांस छोड़िए, अंदर लीजिए, छोड़िए, अंदर लीजिए। जी, इस प्रकार आपको इसे पाँच से दस बार करना है, जितने में आप कंफर्टेबल हो उतना। पहले पहले दिन ज़्यादा मत कीजिएगा, क्योंकि पहले पहले दिन तो आपकी पेल्विक एरिया थोड़ा थोड़ा स्ट्रेच होना शुरू होगा। अब आप यहाँ पे रिलैक्स कीजिए, एक से एक से ढाई मिनट के लिए आराम से बैठ जाइए। अब भी, भी मन को शांत रखिए, अच्छा अच्छा सोचिए, अच्छा अच्छा फील कीजिए। इसके बाद अगर आप इतनी एक्सरसाइज करके आपको लगता है कि आप जो है थक गए हैं, तो अगली एक्सरसाइज आप नेक्स्ट डे से कंटिन्यू कीजिए अगर आप बिगनर हैं। और अगर आप जो है यहाँ पे पहले से ही काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है आपको और पहले से एक्सरसाइज आप कंटिन्यू कर रहे हैं, तो आप जो है अब उष्ट्रा आसन यहाँ पे कर सकते हैं। इसमें आपको इसको कैमल पोज कहते हैं। इसमें आपको अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो इस तरह आप पैरों को सीधा इस शेप में लाकर अपनी कमर से बेंड हुई, यहाँ पे एल्बो को पीछे की तरफ स्ट्रेच कीजिए और फिर अपने पीछे झुकिए। ऐसे तीन बार आपको झुकना है। इससे आपको क्या होगा कि आप में कॉन्फिडेंस आएगा। आप पीछे की तरफ जब झुकेंगे पैरों को पकड़ते हुए तो आप जो है यहाँ पे गिरेंगे नहीं और आपको जो है स्ट्रेच जो है अच्छे से फील होगा। तो इस तरह आप हाथों को, हाथों से पैरों को पकड़िए और अपनी कमर को पीछे की तरफ लेके जाइए और इस शेप में आ जाइए। ये है हमारा कैमल पोज। ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट पोज है। अगर आपको कोई भी हेल्थ या रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम है या फिर पीरियड्स प्रॉब्लम है तो सबसे ज़्यादा अच्छा है कैमल पोज। इस तरह आपको इसको 10 से 15 सेकंड होल्ड करना है और फिर रिलैक्स पोजीशन में आ जाना है। अब अगर आपकी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया हो तो यहाँ पे जो है अपने हिप्स जो है वो अपनी यहाँ पे एडियो के ऊपर टिका लीजिए। यहाँ पे पैरों को आगे की तरफ जो है खोल लीजिए और अब जो है हम यहाँ पे करेंगे शशांक आसन, जो कि है चाइल्ड पोज। आप अपने हाथों को जितना आगे लेके जा सकते हो उतना आगे लेके जाने की कोशिश कीजिए और अपनी जो है ठोड़ी जो है ज़मीन पर टिकाकर अपने मुंह को जो है आगे की तरफ सीधा कर लीजिए। इस तरह ये शशांक पोज है, चाइल्ड पोज है, जिससे आपकी कमर का दर्द जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा अगर आपको दर्द हुआ है। और ये जो अगर आपकी कमर में दर्द हो तो तब भी, भी इसको आप कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिलैक्सेशन पोज होता है ये। अगला है यहाँ पे, अब हम अगली एक्सरसाइज करेंगे। अगले एक्सरसाइज करने से पहले मैं आपको बता दूं कि चाइल्ड पोज जो है वो एक रिलैक्सेशन पोज ही होता है, बच्चे वाला पोज होता है, जो आप अगर कभी भी आपकी बॉडी में कोई भी प्रकार का दर्द हो, वर्कआउट करते टाइम कोई भी दर्द हो, तो आप इसको कर सकते हैं। अगला फिर हम यहाँ पे पेट के बल लेट जाएंगे। अब हम करेंगे यहाँ पे धनुरासन। धनुरासन भी सबसे अच्छा आसन है रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम और पीरियड्स प्रॉब्लम के लिए। जब पीरियड्स टाइम पे ना हो तो अपनी बॉडी को, आपके हॉर्मोन्स को एक्टिव करने के लिए। अब हम यहाँ पे पैरों को इस प्रकार पकड़कर आपको जो है पैर और जो गर्दन जो है दोनों को उठाना है एक साथ। दोनों को उठाइए, जितना हो सके पैरों को उठाइए, पैरों को मिलाने की कोशिश कीजिए, अपनी कोहनियों को सीधा रखिए और इस तरह अब पाँच से दस मिनट होल्ड, सॉरी पाँच से दस सेकंड होल्ड करते हुए, पाँच से दस मिनट तो होगा ही नहीं, पाँच से दस सेकंड होल्ड करते हुए इस दो से तीन बार आ जाइए और अब रिलैक्स, अब रिलैक्स हो जाइए। तो इस प्रकार आपको धनुरासन करना है। धनुरासन करने के बाद आप यहाँ पे एक मिनट के लिए ब्रेक लीजिए, अच्छे से रिलैक्स हो जाइए, रिलैक्स फील। अपने दिमाग को अभी भी शांत ही रखना है आपको, दिमाग को कहीं इधर उधर मत लेके जाइए, दिमाग यहीं पर रखिए। अब आराम से बैठ जाइए, पैरों को इस तरह से एक आपको आसन में बैठकर ज्ञान मुद्रा बना लीजिए और ज्ञान मुद्रा बनाकर अच्छे से ब्रीथिंग लीजिए, इन आउट, सांस अंदर और बाहर लीजिए, रिलैक्स रहिए और अच्छा अच्छा सोचिए। अपने भगवान को, अपने इष्ट देव को याद कीजिए, अपने भगवान का नाम लीजिए, अपने आप से अच्छी अच्छी बातें कहिए कि मेरा दिन आज का अच्छा होगा, सब कुछ अच्छा होगा, सब ठीक हो जाएगा, मेरा शरीर बिल्कुल स्वस्थ है, मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। अब आराम से रिलैक्स होने के बाद अब आपको क्या करना है, एक हेल्दी डाइट फॉलो करनी है, क्योंकि सिर्फ एक्सरसाइज से काम नहीं होगा। जंक फूड और फास्ट फूड जो है उसको बिल्कुल लाइफ से स्किप कर दीजिए। हेल्दी खाना खाइए और एक हेल्दी लाइफस्टाइल जिए और आपकी पीरियड्स की और आपकी सारी हार्मोनल इम्बैलेंस जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो डॉक्टर के पास जाना मत भूलिएगा, सिर्फ यूट्यूब पे <laughs> ऐसे मत देखिए। मैंने जो ये सारी रिसर्च करके ये आपको वीडियो दी है तो ये जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। बाकी डॉक्टर के पास ज़रूर जाइएगा।
नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.